हम सब से खाज जुड़े हुए सभी राम भक्त आप सब को प्रणाम आप सब को राम राम आज हमारे राम आ गए है सदियों की प्रतिष्छा के बाद हमारे राम आ गए है सदियों का अभुत्पुर्व धैरिय अंगिनत बलिदान क्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभु राम आ गए इस सुबगड़ी की आप सभी को समस्त देशवाशियों को बहुत बहुत बढ़ाई मैं अभी गर्भ गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ हूँ कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अभुरुद है मेरा शरीर अभी बीस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे है हमारे राम लला अभी दिव्य मंदीर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुभूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलवकिक है ये पल पवित्रतम है ये माहोल ये वातावरन ये उर्जा ये घड़ी प्रबूस्री राम का हम सब पर अशिरवाद है 22 जनवरी 2024 का ये सूरज एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी 2024 ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नएक काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पूरे देश में उमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश वास्यों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मांसिक्ता को तोड़कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दौंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद घटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाय से अंकित हो रही अमीट स्मृति रेखाएं साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटि को भी प्रणाम करता हूँ है में माता जान की लक्ष्पन जी भरत तत्रुग्ण सब को नमन करता है मैं पावन अयोध्य पुरी और पावन सर्यु को को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पल कि दैविय अनुभव कर रहा हूं कि जिन के आशिरवाद से यह महान कार्य पूरा हुआ है कि वे दिव्य आत्माएं कि वे दैविय विभूतियां भी इस समय हमारे आज पास उपस्तित है मैं से भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतक्यता पूर्वक नमन करता हूँ